आज हम लोग जानेंगे इस वीडियो में कि किसी भी quadratic equation का जो roots निकलते हैं, यानी कि x का जो दो वैल्यू उसी को हम लोग roots कहते हैं, वो हम लोग कैसे पता करते हैं कि उसका नेचर क्या है, ठीक है। नेचर यानी कि वो रियल है, अनइक्वल है, इक्वल है, ये पता कर दिए। एक मार्क्स का क्वेश्चन आता है, तो इसके बारे में हम लोग करेंगे और इस वीडियो में चार क्वेश्चन बनाएंगे, ठीक है। तो हम लोग को पहले कंडीशन लिख लेना चाहिए कि कौन-कौन सा कंडीशन ज़रूरत होता है हम लोग को ये पता करने के लिए कि quadratic equation का जो roots है वो रियल है, अनइक्वल है, क्या है। तो सबसे पहले हम लोग को पता करना होगा b square minus four A C जो है वो जीरो के बराबर है या नहीं। अगर ये जीरो के बराबर है इसका मतलब ये जो है रियल एंड इक्वल है। अगर b square minus four A C zero से बड़ा है यानी कि ये रियल तो है लेकिन ये अनइक्वल है, ठीक है। अगर b square minus four A C zero से छोटा है यानी कि ये अनरियल है, ठीक है, ठीक है, अनरियल है या फिर नो रियल, या फिर आप कह सकते हैं इमेजिनरी नंबर है, ठीक है, इमेजिन हम लोग करते हैं जिसको, ठीक है। तो हम लोग इसको पहले सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे कि हम लोग को अब ये देखिए b square minus four A C, इसमें आप लोग को बहुत लोगों को पता होगा ये क्या है, लेकिन जिसको नहीं पता मैं बता दे रहा हूँ। ये a square A x square plus b x plus c equals to zero, ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म है quadratic equation का, जिसमें एक एक्स स्क्वायर होना जरूरी है। ये भी हो सकता है बी के जगह पे जीरो आ जाएगा तो ये हट जाएगा, लेकिन रियलिटी में हो सकता है, और ये सी एक होना चाहिए, ठीक है। लेकिन एक्स स्क्वायर जिसमें है वो quadratic equation कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बी है, सी है, ए है, यानी कि एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है उसको हम लोग ए कहते हैं, एक्स का कोएफिशिएंट को बी और सी, यानी कि बी जो है यहाँ पे हम लोग का b square minus four A C, यानी कि हम लोग को पहले बी स्क्वायर यानी कि एक्स का कोएफिशिएंट, एक्स का कोएफिशिएंट ए सेवन है, यानी कि seven square minus four into एक ए जो है किसका है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है, यानी कि x square coefficient two into c जो है ये कॉमन है, यानी कि कांस्टेंट है, अकेला है, इसको थ्री। तो हम लोग का क्या आया, नीचे लिखते हैं, हम लोग का आया सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन माइनस फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, यानी कि हम लोग का कितना आ गया ट्वेंटी फाइव, इन दोनों को घटाकर, यानी कि ये जीरो से बड़ा है, यानी कि the nature of roots are क्या है, जीरो से बड़ा यानी कि ये वाला, यानी कि roots are real and unequal, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन तो आप लोग से बन जाना चाहिए। आते हैं दूसरे टाइप के क्वेश्चंस जिसमें रूट होते हैं, यानी कि एग्जाम्पल के तौर पे three x square minus two root six x plus two equals to zero, ठीक है। क्वेश्चन ध्यान से देखिए आप लोग। इसमें भी हम लोग को क्या करना है, नेचर पता करना है। तो हम लोग पहले तो हम लोग b square minus four A C निकालेंगे। हम लोग का बी क्या होता है, एक्स का कोएफिशिएंट, यानी कि एक्स ये है तो इसका कोएफिशिएंट ये होगा, यानी कि टू रूट सिक्स, ठीक है, माइनस फोर इंटू ए यानी कि एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट थ्री और सी यानी कि ये वाला टू, तो हम लोग का आ गया यहाँ पे टू। लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पे टू रूट सिक्स नहीं लिखना है, यहाँ पे माइनस बी है, ठीक है। और हम लोग का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, A square plus B X होता है, प्लस सी यानी कि प्लस होता है, यहाँ पे माइनस है यानी कि यहाँ पे हम लोग को लेना है माइनस टू रूट सिक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। अब हम लोग आगे करते हैं तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर इंटू रूट हट जाएगा तो सिक्स माइनस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ये हो गया हम लोग का twenty four minus twenty four यानी कि जीरो। अगर ये जीरो आ जाता है तो क्या हो जाता है, हम लोग का बताए थे रियल एंड इक्वल, तो the nature of roots are real and equal, ठीक है। इतना समझ में आ गया। तो एक और क्वेश्चन बना लें हम लोग, क्योंकि जब समझ में आता है तो बनाने में भी मज़ा आता है और आप लोग को भी मज़ा आएगा देखने में। तो थर्ड क्वेश्चन जो है वो क्या है, two x square minus seven x plus nine equals to zero, ठीक है। अब हम लोग को यहाँ पे भी सेम चीज़ करना है, b square minus four A C, ठीक है। तो बी हम लोग का है माइनस सेवन, तो माइनस सेवन का whole square minus four into A है हम लोग का टू इंटू नाइन, यानी कि सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन माइनस फोर टू जा एट, एट नाइन जा सेवेंटी टू, यानी कि आ गया क्या माइनस, क्योंकि ये बड़ा है तो हम लोग को बड़ा को पहले लिखना है, छोटा को बाद में, तो seventy two minus forty nine यानी कि ट्वेल्व में से नौ गया, बारह में से नौ गया तीन, छः में से चार गया दो, यानी कि माइनस ट्वेंटी थ्री। ये क्या है, जीरो से छोटा। तो हम बताए थे कि जीरो से जब छोटा होता है तो क्या होता है, the nature of The nature of roots are unreal या फिर नो रियल, आपको जो मर्जी हो वो लिखिए, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया? अगर क्वेश्चन हो, एक और क्वेश्चन एंड लास्ट क्वेश्चन हम लोग बनाते हैं, two by five x square minus two by three x plus one equals to zero, ठीक है। अब ये तो बाई वाला है, इसको कैसे करेंगे? कोई मसला नहीं है, हम लोग को एक्स एक्स स्क्वायर दिया हुआ है, हम लोग को ये हो गया बी, तो हम लोग लिख लेते हैं therefore b square minus four A C, exactly यही निकालना है। तो बी स्क्वायर यानी कि ये वाला माइनस टू बाई थ्री का whole square minus four into A जो है ये है two by five into C जो है ये है यानी कि इंटू वन। तो हम लोग इसका निकालते हैं तो क्या होगा, टू टू ज़ा फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, क्योंकि स्क्वायर है, माइनस ये ऊपर में है तो नीचे में वन होता है, तो फोर टू ज़ा एट बाई फाइव। अब हम लोग इसका एलसीएम लेंगे, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, ट्वेंटी, देखो नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, नौ पच्चीस पैंतालीस, पाँच जो आता है वो इससे पाँचों के बीस और नौ इससे नौ अठे बहत्तर। तो हम लोग का क्या आएगा, माइनस टू, सेवन में से टू गया five, fifty two by forty five. वो मतलब नहीं कितना आया, देखना है कि माइनस आया यानी कि जीरो से छोटा है। ये भी हम लोग का क्या होगा, the nature of roots are no real. बहुत आसान था, चार क्वेश्चन इजली बन गया। अगर इसमें कोई डाउट है तो कमेंट पे लिखिए, हम जरूर आंसर करेंगे।